नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर और मैं संपत लीड आप सभी को राजस्थान कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती की तैयारी करवा रहा हूँ, जिसके अंदर आज हम जो है C++ की प्लेलिस्ट के अंदर जो है कंट्रोल स्टेटमेंट यानी if, else, else if और switch statement के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले की क्लासेस अगर आपने नहीं देखी तो आप प्लीज डेली विजिट करते रहें, चैनल को देखते रहें और चैनल के ऊपर जो क्लासेज आती है डेली उनको आप विजिट करते रहें, ठीक है। और अगर उनकी नोटिफिकेशन आपको समय पर चाहिए तो आप उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकॉन है उसको ऑन कर दीजिए, जिससे मेरी क्लास अपलोड होती है उसकी सूचना समय पर आपके पास आपके डिवाइस पर मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। जैसा कि वीडियो के शुरू के अंदर आपको मैंने बता दिया था कि आज हम जो है C plus plus के अंतर्गत कंट्रोल स्टेटमेंट के बारे में जानने वाले हैं। साथियों ध्यान दीजिएगा, आपके कंप्यूटर शिक्षक भर्ती के लिए जो है अनुदेशक की जो भर्ती है उसके अंदर बेसिक और वरिष्ठ के लिए जो है प्लेलिस्ट वाइज सभी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट जो है अपलोड कर दी गई है। चैनल के ऊपर जाके आप विजिट कर सकते हैं। कंप्यूटर फंडामेंटल, ऑर्गेनाइजेशन और आर्किटेक्चर, डीबीएमएस, एसक्यूएल, पाइथन और सी लैंग्वेज की कंप्लीट पर एक क्लास जो है टॉपिक वाइज अपलोड है, आप उनको जरूर विजिट करें। उनमें से 100% आपके क्वेश्चंस आएँगे एग्जाम में, ये गारंटी लेता हूं, इसलिए आप जाके उनको विजिट जरूर करें और अपने जो भी दोस्त हैं, जो भी मित्र हैं, उन तक आप जरूर उनको भी शेयर करें ताकि वो भी अच्छे खासे तरीके से तैयारी कर सकें। चलिए अब बात करते हैं हम कंट्रोल स्टेटमेंट के बारे में। तो बात जहां तक कंट्रोल स्टेटमेंट की है तो इससे सिंपल से आपको एक जो है इसे प्रतीत हो रहा है ये कि जो किसी फ्लो को कंट्रोल करते हो, ठीक है ना। तो देखो प्रोग्रामिंग सी प्रोग्रामिंग भाषा में प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए जो स्टेटमेंट या स्ट्रक्चर होते हैं उन्हें हम कंट्रोल स्टेटमेंट कहते हैं या कंट्रोल स्ट्रक्चर कहते हैं। इससे पहले का जो हमने लूपिंग कॉन्सेप्ट पढ़ा था वो भी कंट्रोल स्ट्रक्चर के अंतर्गत ही जाता है। जो लूप को, जो उस प्रोग्राम के फ्लो को, यानी जो प्रोग्राम जो पढ़ा जा रहा है तो उसको कंट्रोल करता है कि भाई कहां से कौन सा स्टेटमेंट रन करना है, कौन सा नहीं करना है और कहां तक करना है। तो ये उसको स्टेटमेंट को जो है ये जो भी स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर जितने भी स्टेटमेंट्स होते हैं उनको आपका जो प्रोग्राम का फ्लो होता है उसको ये आपके जो है कंट्रोल करता है। उसके अंदर हमने जो है प्रोग्राम जो फॉर लूप्स थे, जो लूपिंग कंडीशंस थी फॉर, वाइल, do while, तो वो हमने नेस्टेड लूप है वो हमने जो है लास्ट वाली क्लास के अंदर देख लिया है। अगर आपने नहीं देखा तो आप जरूर देखिएगा, ठीक है। अभी हम पहले जो बात करने वाले हैं वो कंट्रोल स्टेटमेंट के अंतर्गत वो है अपनी if statement की, ठीक है। if statement, if का मतलब होता है यदि, यानी इसके अंदर दी गई कंडीशन अगर रन होती है, अगर वो सही होती है तो इसके अंदर का जो स्टेटमेंट होगा वो एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो उसके लिए देखो स्टेटमेंट सिंपल सा है सिंटैक्स इसका कि आप लिखेंगे पहले if और उसके अंदर अपनी कंडीशन को क्रिएट करेंगे। अब उसके अंदर आकर यहां पर आप जो है स्टेटमेंट जो भी है अपने जितने चाहे मल्टीपल स्टेटमेंट्स को जो है प्रिंट करवा सकते हैं, एन नंबर स्टेटमेंट को। एक सिंपल सा प्रोग्राम है, यहां पर आपके पास देखिए ए का मान है 10 और बी का मान है 20। यहां पर कहा गया है कि ए यदि ए यदि बी से छोटा हो, यहां पर देखो ये लेस देन है, यहां पर ध्यान होगा आपको, ए यदि बी से छोटा हो तो यहां पर मैसेज आ जाना चाहिए A is less than B. तो चलिए हम चलते हैं अपने टर्बो सी की स्क्रीन के ऊपर और इसको एग्जीक्यूट करके चेक कर लेते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर आपके सामने टर्बो सी की स्क्रीन लेके आ जाता हूं मैं, ठीक है। अब मैं यहाँ पर जो है नॉर्मली इस प्रोग्राम को टाइप करने वाला हूं जिससे आपको समझने में आसानी हो। देखिए जब भी किसी चीज का प्रैक्टिकल होता है तो उसको समझने में और ही ज्यादा मजा आता है। Hash include I O stream dot H और अगेन दूसरी हम इंक्लूड कर लेते हैं जैसे अपना आउटपुट हम अच्छे से देख सकें। Hash include configuration I O dot H, उसके अंदर हम यहाँ पर integer main standard main function को जो है ऑन कर लेते हैं और इसके अंदर यहाँ पर जो है हम दो वेरिएबल लेते हैं ए और यहाँ पर ले लेते हैं ए का मान ले लेते हैं जैसे टेन कोमा बी का ले लेते हैं हम ट्वेंटी, ठीक है। और उसके बाद हम इफ को स्टार्ट करते हैं। इफ के अंदर मैं कहता हूं ए यदि छोटा हो बी से, ठीक है, तो इसके अंदर का जो स्टेटमेंट होगा वो प्रिंट हो जाएगा सी आउट और यहां पर आ जाएगा आपके A is less than B, ठीक है। और यहां पर ये अपन कर देते हैं इसको ऑफ और यहां पर कर देते हैं इसको क्लोज और ये गेट सी एच लगा देते हैं यहां पर हम, ठीक है। ये गेट सी एच हो गया और यहाँ पर अब क्या होगा इसके अंदर कि भाई ए जो है वो डेफिनेटली जो है ए जो है वो बी से छोटा है, ठीक है। एक बार हम C L R S C R भी ला देते हैं जिससे यहाँ पर जो ओल्ड कोई भी रिजल्ट हो तो वो भी क्लियर हो जाए और स्क्रीन बिल्कुल क्लियर रहे आपके सामने, ठीक है। अब इसको एक बार जो है हम एग्जीक्यूट करके चेक कर लेते हैं, रन करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर कंट्रोल प्लस एफ नाइन। अब देखो आ, आपको आईडी से रिगार्डिंग भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। टर्बो सी के अंदर सी प्लस प्लस के अंदर हम जो है प्रोग्राम को रन कर रहे हैं तो वहां पर हम कंट्रोल प्लस एफ नाइन का यूज करेंगे रन करने के लिए, ठीक है। ये शुरू से हम पढ़ते आए हैं। तो यहाँ पर मैसेज अपने पास आ रहा है A is less than B, A is less than B मतलब ए जो है वो बी से छोटा है। ये हमने अपने अनुसार कस्टमाइजली जो मैसेज है वो प्रिंट करवाया है। लेकिन अब जो समझने वाली बात वो है कि यहां पर जो कंडीशन सही हुई तब तो इफ छप गया। यहां पर मान के चलो कि मैं अगर ए का मान जो है 20 से ज्यादा रखूं या फिर मैं यहां पर इसके अंदर जो कंडीशन है इसको मैं बड़ा कर दूं, यानी ए बी से बड़ा है क्या। अब कंडीशन को जांच कीजिएगा कि अगर कंडीशन फॉल्स हुई तो क्या होगा। अब कंडीशन देखिए ए का मान कितना है 30, बी का मान कितना है 20। अब इफ के अंदर अब यहां पर आप चेक करेंगे तो यहां पर कह रहा है कि क्या ए बी से छोटा है क्या, नहीं, यहां पर कंडीशन गलत हो रही है। तो A is less than B अब छपेगा ही नहीं। अब स्क्रीन के ऊपर क्या आएगा, ए स्क्रीन के ऊपर आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, बिकॉज इसका रीजन ये है कि हमने ट्रू के लिए तो कंडीशन क्रिएट कर दी लेकिन फॉल्स के लिए कंडीशन को क्रिएट नहीं किया है। और बस उसका सॉल्यूशन एक ही है, वो है आपको एल्स का यूज करना है और वही अपना अब नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है। देखिए पहले इसको देख लीजिए आप, जब हम ट्रू की कंडीशन को रन करवाना चाहते हैं तब हम इफ को यूज करेंगे और जब हमें एल्स की यानी फॉल्स की कंडीशन रन करवानी हो तो उसके लिए हम एक एल्स ब्लॉक को भी जनरेट कर सकते हैं। तो इससे पहले हमने इफ तक का पढ़ा था, ठीक है। अब हम बात करते हैं if else statement के बारे में, जिसमें हम एल्स का भी यूज करते हैं। तो एल्स को हम जो है फॉल्स वाले ब्लॉक के लिए यूज में ले सकते हैं। तो अब यहां पर जो है ये इस प्रोग्राम वापस लिया है मैंने, लेकिन इस बार मैंने इसको चेंज किया है।
अब क्या चेंज किया है यहाँ पर देखिए, आप प्रोग्राम को वापस ले आ जाता हूं यहाँ पर। अब मैंने यहाँ पर कहा है कि यदि आपका इफ के अंदर जो कंडीशन है वो सही हो जाता है तब तो ये छप जाना चाहिए। अब देखो कुछ छप नहीं रहा है क्योंकि ए जो है वो बी से छोटा है ही नहीं, ठीक है ना, ए जो है वो बी से छोटा है ही नहीं, तो उसके लिए हम स्क्रीन खाली नहीं रहनी चाहिए, तो उसके लिए हम दूसरा मैसेज दे देते हैं एल्स, नहीं तो सी आउट कर दीजिएगा आप A is greater than B, ठीक है, A is greater than B। भाई देखिए यहां पर अगर इफ वाला कंडीशन जांच करते हैं तो देखो इसमें सिंपल सा आ रहा है कि ए, ए का मान 30, बी का मान 20 है। अब यहां पर मैंने कहा ए बी से छोटा है क्या, तो यहां पर ए बी से छोटा नहीं है, तो यहां पर ये क्या करेगा, इस इफ वाले जो ये इफ वाला जो ब्लॉक है आपका, ये इफ वाला ब्लॉक है, इसको छोड़ देगा और सीधा जंप करेगा एल्स वाले पे। एल्स के अंदर जो लिखा होगा वो वहां पर स्क्रीन के ऊपर आपको आउटपुट में दिखा देगा, ठीक है। तो चलिए इसको करते हैं यहां से कंट्रोल प्लस एफ नाइन के थ्रू रन, और यहां पर देखिए आपके सामने जो आउटपुट आ रहा है वो आ रहा है A is greater than B, क्योंकि यहां पर जो है बी जो एल्स वाला ब्लॉक है वो रन हो रहा है। तो यहां पर आपको ये चीज अच्छे से समझ में आ चुकी होगी इफ और elseif की। इफ और elseif को हम जो है इस प्रकार से कुछ इंप्लीमेंट करते हैं। और जल्दी से इसी बात पर वीडियो को लाइक कर दें। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं। चलिए अब पीडीएफ के अंदर चलते हैं और नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है और किस बारे में है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो अपना जो नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है वो है elseif. ये तो था if else, ठीक है। इससे पहले हमने इफ पढ़ा था, उसके बाद if else पढ़ा था। अब बात आ रही है उल्टी, यानी पहले एल्स फिर if. Elseif के अंदर क्या होता है कि हम पहले यहां पर देखो, इसको थ्योरी देख लो। यहां पर elseif statement में अगर इफ की कंडीशन ट्रू होती है तो इफ का स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, अगर इफ का कंडीशन फॉल्स होता है तो वो अगले कंडीशन पर जाकर चेक करेगा। यानी इसके अंदर हम मल्टीपल if else को जो है डिफाइन करेंगे। अगर वो कंडीशन ट्रू होता है तो उसको आ, तो उसका स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, अगर कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं होती है तो एल्स का स्टेटमेंट जो है एग्जीक्यूट होगा। देखिए इसको सिंटैक्स को देखिए आप, मैंने यहां पर इफ का कंडीशन दिया और उसके अंदर स्टेटमेंट दिया, फिर मैं elseif लूंगा, मतलब इस तरीके से मैं जितने चाहूं else if else if create कर सकता हूं, और इन सभी elseif में से या इफ में से कंडीशन कोई चेंज नहीं होती है तो लास्ट में हम एल्स का कंडीशन रन कर सकते हैं। आप समझ रहे होंगे कि इसमें क्या हो रहा है कि हम मल्टीपल elseif को जनरेट कर सकते हैं, जिससे अपनी मल्टीपल को चॉइस हो तो उसको हम यहां पर जनरेट कर सकते हैं, ठीक है ना भाई। यहां पर देखो इफ की कंडीशन रन नहीं हुई तो फिर वो elseif को जांच करेगा, और नहीं हुई तो और elseif हम डाल सकते हैं, और elseif डाल सकते हैं। अगर इन सभी में से कोई एग्जीक्यूट नहीं होता है तो हम जाके एल्स को यूज ले सकते हैं, ठीक है ना। इस एल्स को हम यूज में ले सकते हैं। इसके लिए एग्जांपल आप आराम से देख सकते हो। मैंने यहां पर ए का मान लिया है 10, बी का लिया है 20। मैं इसके अंदर कहता हूं कि ए यदि बी से छोटा हो, तो छाप दीजिएगा A is greater than A is less than B. अगर ये छोटा नहीं है तो यहाँ पर देखो दूसरे वाले में आएगा, दूसरे वाले कंडीशन पे। यहाँ पर जाँच हो रही है एल्स if यदि ए जो है बी से बड़ा हो, ए जो है वो बी से बड़ा हो, तो यहाँ पर मैसेज आ जाएगा A is greater than B. अगर ये दोनों की दोनों कंडीशन जो है वो रॉन्ग हो जाती है तो यहाँ पर एल्स के अंदर का मैसेज आ जाएगा। तो अब इसको मैं चलता हूँ टर्बो सी की स्क्रीन के ऊपर और बहुत ही शानदार तरीके से आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझिएगा इसको। पहले हम जो है आपके सामने टर्बो सी की स्क्रीन को लेके आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है इस प्रोग्राम को टाइप करके आपको मैं दिखा देता हूँ। बस इसके अंदर कंडीशंस थोड़ी सी चेंजेज हैं, ठीक है, कि यहाँ पर मैंने जो है ये एल्स यूज किया है, इसके आगे मैं elseif को यूज कर लेता हूँ, ठीक है ना। अगर ये if का कंडीशन जाँच हुआ, ये बराबर चला तो ठीक है, नहीं तो ये आके इसको जाँच कर लेगा, ठीक है। अगर ये भी नहीं हुआ तो हम यहाँ पर एक एक्सटर्नल जो है एल्स को क्रिएट कर देते हैं, जिसके अंदर हम यहाँ पर बता सकते हैं सी आउट कर दीजिए A is equal, A is equal to B, A जो है बी के बराबर है। अब देखिएगा इसको मैं कई सारे व्यू से आपको चेक करके दिखा दूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर कंडीशन सिंपल से पहले आप जाँच कर लीजिए, ए का मान 30 है, बी का मान 20 है। अब इसके अंदर क्या है कि ये ए को जाँच करेगा, क्या ए बी से छोटा है क्या, तो नहीं है, तो ये छाप दे, ये जो है A is less than B नहीं छापेगा, ये सीधा जाएगा elseif में। elseif में जाने के बाद यहाँ पर ये जाँच करेगा कि elseif के अंदर आने के बाद, देखो elseif के अंदर आने के बाद यहाँ पर हमने कंडीशन को दिया नहीं है, यहाँ पर हम दे देते हैं ए बड़ा हो बी से। अब यहाँ पर elseif के अंदर आएगा ये, और यहाँ पर ये इसके अंदर जाँच करेगा कि ए, देखो ए छोट, ए छोटा है बी से, तब तो ये इसको छाप देगा। अब यहाँ पर कंडीशन है कि ए बी से बड़ा है, तो हमने यहाँ पर दे दिया कि ए अगर बी से बड़ा हो तो छप जाएगा A is greater than B, else नहीं तो यहाँ पर आ जाएगा A is equal to B. देखते हैं यहाँ पर क्या आउटपुट आता है आपके सामने। ये देखिए A is greater than B, बिल्कुल सही में आपके आंसर जो है छप रहा है। अगर मैं यहाँ पर कंडीशन को चेंज करता हूँ, यहाँ पर जैसे ए का मान कर देता हूँ फाइव मान लो, तो इस बार छपना चाहिए A is less than B, ठीक है। ये देखिए A is less than B. लेकिन अब अब बात करेंगे आपकी सर एल्स का कंडीशन कहां पे रन हो रहा है। तो देखिए अब यहां पर मैं इन दोनों का मान जो है इक्वल कर देता हूं, इसका भी ए का 20 और इसका भी बी, तो ये यहां पर ए का 20 और बी का 20 मान आया है, ये यहां पर आएगा इसके अंदर। अब यहां पर ये जाँच करेगा कि क्या ए बी से छोटा है क्या, ठीक है, तो यहां पर जाँच करेगा ए बी से छोटा नहीं है, 20 और 20 है, चलो ये elseif में जाएगा। क्या ए बी से बड़ा है क्या, ये भी कंडीशन रन नहीं हो रही है, तो ये सीधा चला जाएगा एल्स के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर इनके लिए जो कंडीशन दे रखी है डिफॉल्ट वो एल्स में वो छप जाएगी बस, ठीक है। अब इसको हम यहाँ से कर देते हैं रन। ये देखिए A is equal to B आपके सामने मैसेज आ चुका है। तो आशा करता हूं कि आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ चुका होगा। इफ और एल्स का यूज कहां पे होता था कि इफ का कंडीशन तो ट्रू होने पर रन होगा, एल्स का कंडीशन कहां पे रन होगा, अगर वो कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो रन होता है।
अब हमने बात कर ली थी elseif की, इससे पहले तो if else की बात की थी, अब elseif की बात की तो उसमें क्या है कि हम मल्टीपल elseif को जनरेट कर सकते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर मल्टीपल चॉइस को क्रिएट करने के लिए, ठीक है ना, मल्टीपल चॉइस को क्रिएट करने के लिए। अब आप जितने चाहो ऐसे इस प्रकार से कंडीशंस को क्रिएट कर सकते हो और अपने एग्जाम के अंदर यूज में, सॉरी एग्जाम के अंदर या आप अपना सेल्फ भी प्रोग्राम बना सकते हो, या अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप उसको इस प्रकार से समझें ताकि आप उसका आउटपुट जो है वो आराम से जनरेट कर सके। ठीक है, तो यहां पर आपको समझ में आ चुका होगा ये टॉपिक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट को देख लेते हैं। हमारा इसके बाद जो नेक्स्ट प्रोग्राम, नेक्स्ट जो कॉन्सेप्ट है वो देखिए। नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट है switch case statement. तो यहां तक सभी साथियों को अच्छे से समझ में आ चुका होगा। हमने पढ़ा है if else if, फिर पढ़, सॉरी if पढ़ा है, उसके बाद पढ़ा है हमने एल्स if else, उसके बाद पढ़ा है हमने elseif, और उसके बाद हमने जो है यहाँ पर ये सारा का सारा जो है प्रैक्टिकल भी करके देख लिया है। ठीक है ना, if if else else if, हमने ये तीनों के तीनों जनरेट कर लिए हैं। और उसके बाद हम बात करते हैं हम switch case statement के बारे में। तो देखिए switch case statement में एक्सप्रेशन होता है और उससे रिलेटेड कुछ केसेस होते हैं जो उस केस एक्सप्रेशन या डिक्लेयर किए हुए वेरिएबल से मैच होती है। हम बाद में आपको मैं आउटपुट में बताऊंगा यहां पर प्रोग्राम के अंदर, तब वो आउटपुट में प्रिंट होता है। अगर कोई भी केस एक्सप्रेशन से मैच नहीं होती है तो वो डिफॉल्ट का स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कर देता है। जिस प्रकार से if नहीं होता था तो एल्स होता था, यहां पर क्या होता है, डिफॉल्ट होता है। ठीक है, आपको अगर स्टेटमेंट के बाद ब्रेक लगाना पड़ता है, इसका मतलब है कि उसके उससे पहले का स्टेटमेंट ही प्रिंट करेगा, जहां पर ब्रेक लगेगा उसके बाद का स्टेटमेंट प्रिंट नहीं होगा। अब इसको हम ज्यादा थ्योरी के अंदर समझने से अच्छा है कि हम इसको सिंटैक्सली और उसके बाद हम इसको प्रोग्राम के माध्यम से समझें। ठीक है, तो ये एक सिंटैक्स है, यहां पर समझिएगा कि मैं एक यहां पर स्विच क्रिएट कर रहा हूं, इसके अंदर मैं एक्सप्रेशन को पास कर रहा हूं। अब इसके अंदर क्या होगा कि अगर ये केस जो है इसे मैच कर जाता है तो इसके अंदर का जो वैल्यू होगा वो स्टेटमेंट जो होगा प्रिंट हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद ब्रेक हो जाएगा। तो ये सिर्फ इतना सा स्टेटमेंट जो है वो प्रिंट करेगा। अगर यहां पर ये केस नहीं प्रिंट होता है, मतलब मैच नहीं होता, तो ये केस टू पे जाएगा, इसको जांच करेगा। फिर इसके बाद हम मल्टीपल केसेस को क्रिएट कर सकते हैं और जिस जिस केस के अंदर हम मैच करेंगे तो वहां पर उसके अंदर का स्टेटमेंट हम प्रिंट करवा सकते हैं। और अगर ये सारे के सारे केसेस मैच नहीं होते हैं तो फिर हम एक डिफॉल्ट क्रिएट कंडीशन कंडीशन जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, उसका स्टेटमेंट छाप सकते हैं। तो आपको समझ में आ चुका होगा। अब हम इसको एक प्रैक्टिकल प्रोग्राम के थ्रू समझ लेते हैं। मैं आपको एक नॉर्मल सा प्रोग्राम के थ्रू समझाता हूं इसको। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर। ठीक है, यहां पर आ चुका हूं मैं। अब इस प्रोग्राम को मैं जो है आपके सामने टाइप करके लेके आ जाता हूं, जिससे आपको समझने में आसानी रहे। ठीक है, तो यहां पर ये सारे मल्टीपल चॉइस जो कंडीशंस हैं वो सारी की सारी हम मिटा देते हैं यहां से।
ठीक है, यहाँ पर मैं एक कैरेक्टर टाइप का डे नाम का वेरिएबल ले लेता हूँ। ठीक है, ये डे नाम का मैं वेरिएबल ले लेता हूँ इसके अंदर और इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ यहाँ पर डी को। ठीक है, इस डी को पास कर देता हूँ यहाँ पर और उसके बाद मैं स्विच का यूज़ करता हूँ। ये कीवर्ड्स है भाई, ध्यान रखिएगा स्विच जो है वो, और स्विच के अंदर मैं डे को पास कर देता हूँ। डे के अंदर क्या है भाई, डी। तो अब ये बाद में बहुत मज़ा आएगा इसको समझने में, देखिएगा यहाँ पर मैं यहाँ पर इसके अंदर केस क्रिएट करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, जैसे केस अगर ए कोई अगर प्रिंट करेगा, अगर ए उसके अंदर कोई पास करेगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो है उसके अंदर मैसेज आ जाना चाहिए, उसके पास में सी आउट कर दीजिए, यहाँ पर सी आउट कर देना है अपन को संडे। ठीक है, अगर कोई ए पास करेगा तो उसके पास आ जाएगा संडे। आप चाहे तो इसके अंदर न्यूमेरिक वैल्यू भी पास कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, और यहाँ पर हम कर देंगे इसको ब्रेक। ठीक है, अब मैं इसको जो है इतना टाइप करने के बजाय मैं जो है इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूं, जिससे आपको समझ में आए। ध्यान रखिएगा कि टर्बो सी प्लस प्लस के अंदर कॉपी करने का कमांड है कंट्रोल प्लस इंसर्ट और पेस्ट करने का कमांड जो है वो है आपका शिफ्ट प्लस इंसर्ट। ठीक है, तो यहाँ पर ये कंडीशन हम कर देते हैं बी के लिए, ये हो गया बी। अब बी अगर कोई पास करता है तो उसके लिए आपके यहाँ पर आ जाएगा मंडे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर और एक कंडीशन ले लेते हैं पेस्ट करके ए बी, और ये अब कर देते हैं हम सी के लिए। ठीक है, और यहाँ पर हम जो है इसको संडे से कर देते हैं, संडे मंडे, और ये हो जाएगा ट्यूसडे, ये हो जाएगा आपके ट्यूसडे। और उसके बाद शिफ्ट इंसर्ट किया अगेन और यहाँ पर कर देते हैं हम डी। इस जो डी के अंदर का जो लिखा आएगा वो वहां पर छप जाएगा आपके। ठीक है, इसको प्रेस कर देते हैं शिफ्ट और यहाँ पर कर देते हैं ई के लिए, और ई के लिए हम यहाँ पर कंडीशन दे देते हैं थर्सडे की, और यहाँ पर कर देते हैं हम एफ, और लास्ट हम कर देते हैं एक जी जो कि है सैटरडे के लिए। और अब देखिएगा कि हमने यहाँ पर तो ये जो है अपने हिसाब से जितना चाहे हमने केस को क्रिएट कर लिया है, लेकिन अगर ऐसा हो कि हमें जो है इसके अलावा भाई अगर इसके अलावा एस जी के अलावा अगर उसने कोई केस पास किया तो क्या आना चाहिए, तो वहां पर हम इसके लिए क्या करते हैं, एक और केस क्रिएट करते हैं। ठीक है, और इस बार हम डिफॉल्ट यूज करेंगे। यहाँ पर किसका यूज करेंगे भाई, यहाँ पर हम डिफॉल्ट का यूज करेंगे। डिफॉल्ट किया हमने और इस डिफॉल्ट के अंदर का जो भी स्टेटमेंट होगा उसको हम प्रिंट कर देंगे। ठीक है, इस डिफॉल्ट के अंदर जो भी स्टेटमेंट होगा उसको हम प्रिंट कर देंगे, डे इज नॉट फाउंड. ठीक है, डे इज नॉट फाउंड.
और यहाँ पर इसको भी कर देते हैं हम ब्रेक। ब्रेक लगाना ज़रूरी है, नहीं तो कंटिन्यूसली वो जो है उसको प्रिंट करता रहेगा भाई, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसको कर देते हैं हम यहाँ से ऑफ। अब इसको कंट्रोल प्लस एफ नाइन से करते हैं हम रन। तो देखिए आपके सामने वेडनेसडे आ रहा है, बिल्कुल सही चल रहा है। अब इसके अंदर हुआ क्या है, देखिए यहाँ पर कि यहाँ पर देखिएगा आप सभी कि यहाँ पर मैंने जो है एक सबसे पहले दो हेडर फाइल्स लिए, उसके अंदर मैंने यहाँ पर कैरेक्टर टाइप का एक डे नाम का वेरिएबल लिया है, डे नाम का वेरिएबल लिया है जिसके अंदर वैल्यू क्या है भाई, यहाँ पर डी है। वैल्यू क्या है यहाँ पर, डी है। अब ये डी क्या है कि इस डे के अंदर है और इस डे को हमने जो है पास कर दिया स्विच के अंदर, तो स्विच जो है डे के साथ कनेक्ट हो गया। अब डे का जो मान होगा वो उससे मैच करेगा इस एक्सप्रेशन से, तो केस को मैच करेगा। अब देखो केस के अंदर है ए को जांच किया, ए जो है डी से मैच करता है कि नहीं मैच कर रहा है, बी से नहीं, सी से नहीं, डी से मैच कर रहा है, तो ये वेडनेसडे को प्रिंट कर दिया। अगर मैं इस डी की जगह कर देता हूं ए, तो यहां पर अपना आउटपुट आना चाहिए संडे। तो देखिए संडे आपके सामने बिल्कुल सही से आउटपुट में शो हो रहा है। लेकिन अगर आप ऐसा कुछ करते हैं कि इसके अंदर जो मान है वो आपने जैसे यहां पर कर दिया टी मान लो, अगर इसके अंदर टी को पास कर दिया तो क्या होगा, तो देखिए यहां पर आ जाएगा day is not found, because A से जी तक इसने जांच किया है। अब उस केस के अंदर इस, इससे कोई भी मैच नहीं हुआ है, तो सिंपल सा बात है कि ये यहां से क्या कर देगा, आउट चला जाएगा, मतलब बाहर की ओर चला जाएगा, तो ये काम करेगा ही नहीं यहां पर। अगर मैं यहां पर ये स्मॉल में ए दे दूं तो, तो यहाँ पर day is not found, because मैंने आपको बताया था कि ये केस सेंसिटिव होता है, इसके अंदर ए छोटा और ए बड़ा जो भी है, कैपिटल और स्मॉल जो है, दोनों के दोनों यहाँ पर जांच किए जाते हैं, उसके अंदर डिफरेंस होता है तो वो उसको आपके अलग अलग बताता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक एक चीज ध्यान रखनी है। अब हमने यहाँ पर स्विच और केस को क्लियर कर लिया और उसके साथ डिफॉल्ट भी हो गया है, ठीक है ना। स्विच क्या कर रहा है, उस वेरिएबल के साथ कनेक्टिविटी ले रहा है, ठीक है ना। और उसके बाद इसको क्या किया जाता है, उस केस के साथ जो है, देखो स्विच यूज कर रहे हो तो उसके साथ केस यूज करना पड़ेगा, ब्रेक यूज करना पड़ेगा और डिफॉल्ट यूज करना पड़ेगा। भाई डिफॉल्ट कंडीशन भी तो आपको देनी पड़ेगी ना किसी की चीज के लिए। तो ये चीज आपको इसके अंदर ध्यान रखनी है भाई। आप इससे मल्टीपल चॉइस की चीजें आप जनरेट कर सकते हो, ठीक है ना। आप इसमें से कोई भी क्वेश्चन आंसर का भी जो क्विज भी जनरेट कर सकते हो, तो बहुत सारे प्रोजेक्ट बना सकते हो, मिनी प्रोजेक्ट आप। तो ये एक सिंपल सा एग्जांपल था भाई आपके सामने। आपको अगर अच्छा लगा है तो जल्दी से वीडियो के ऊपर लाइक मार दें। तो ये अच्छी लगी है चीज तो आपको, ठीक है ना। अब हम, हम जो है आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। तो ये चीजें हमने जो है डिस्कस की है अभी, वो सारी की सारी है switch case statement के रिगार्डिंग, switch case statement के रिगार्डिंग है और ये सारा का सारा प्रोग्राम है, आप चाहें तो इसको वापस पीडीएफ के थ्रू पढ़ सकते हैं। तो ये आज की क्लास थी जिसके अंदर मैंने आपको जो है if else if, देखिए if, उसके बाद हमने if else पढ़ा है, उसके बाद elseif पढ़ा है, उसके बाद switch case statement को पढ़ा है। तो ये हमारी आज की क्लास थी। अब इसको मैं हमेशा की तरह फास्टली एक बार रिवाइज कर देता हूं जिससे आपको जो है वापस रिपीट हो जाए, ठीक है। तो यहां पर देखिए, पहले सबसे पहले हमने पढ़ा था कंट्रोल स्टेटमेंट क्या होता है। कंट्रोल स्टेटमेंट का मतलब जो एग्जीक्यूशन के फ्लो को जो है कंट्रोल करते हैं। और डेफिनेटली आज अभी अपने आप जो भी प्रैक्टिकल पढ़ा होगा तो उसके अंदर आपको समझ में आ चुका होगा सारा कुछ। तो इफ होता है इसके अंदर, पहले तो इफ के अंदर क्या होता है कि अगर ट्रू की कंडीशन को अगर स्टेटमेंट आपको प्रिंट करना है तो उसके लिए आप इफ का यूज करते हैं।
अगर आपको फॉल्स का ब्लॉक जो है उसके ब्लॉक अगर इफ का कंडीशन जो है वो सही नहीं होता है तो आपको फॉल्स फॉल्स होगा भाई, तो उस फॉल्स को प्रिंट करने के लिए आप जो है एल्स का यूज ले सकते हैं। और उसके बाद आता है elseif. तो elseif क्या होता है भाई, मल्टीपल चॉइस को जनरेट करने के लिए यूज ले सकते हो। इफ का यदि ब्लॉक रन नहीं होता है तो आप elseif बना सकते हो और elseif बना सकते हो और elseif बना सकते हो। अगर ये सारे के सारे जनरेट नहीं होते हैं, काम नहीं करते हैं, तो आप एक एल्स का अलग से बना सकते हो अल्टरनेटिव, जिसको आप प्रिंट करवा सकते हो। ये आपने elseif में पढ़ा है, ठीक है। लेकिन ifelse में आप मल्टीपल नहीं बना सकते हो, elseif में आप बना सकते हो, ये उल्टा है, इसके अंदर ध्यान रखिएगा। उसके बाद हमने switch case statement के बारे में पढ़ा है। तो switch case statement बेसिकली क्या करता है कि आपके एक इसके अंदर केस जनरेट होता है, ब्रेक लगा सकते हो आप प्रिंट को, स्टेटमेंट को प्रिंट करने के बाद, ठीक है। अगर ब्रेक नहीं लगोगे तो वो कंटिन्यूसली जितने भी स्टेटमेंट होंगे उसके नेक्स्ट के स्टेटमेंट तक वो प्रिंट करता जाएगा, ठीक है। और उसके अंदर डिफॉल्ट किसके लिए यूज किया जाता है कि अगर स्विच के जो केस होते हैं वो एक्सप्रेशन से मैच नहीं करते हैं तो वहां पर आप जो है एक डिफॉल्ट कंडीशन को क्रिएट क्रिएट कर सकते हो, जिससे वो जो है वहां पर अगर वो स्विच के अंदर के जो केस है मैच नहीं करते तो वो आप वहां पर जो है डिफॉल्ट को प्रिंट कर सकते हो। ये सेम टू सेम आपके एफ if और एल्स की तरह काम करते हैं, बस इनका अलग अलग जो है काम करने का तरीका होता है, लेकिन ये काम इनका फिक्स होता है कि ये फ्लो को कंट्रोल करते हैं। तो मेरे सभी साथियों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा है अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में दे दें, और इसी प्रकार की डेली क्लास ज्वाइन करने के लिए आप हमारे चैनल को डेली विजिट भी करते रहें, ठीक है। और सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो बता देता हूं कि आपके लिए कंप्यूटर फंडामेंटल, ऑर्गेनाइजेशन और आर्किटेक्चर, पाइथन, सी प्रोग्रामिंग, डीबीएमएस और एसक्यूएल, इन सभी की और फंडामेंटल की सभी की क्लासें आपको चैनल पर प्लेलिस्ट वाइज अपलोड है। प्लीज आप उन सरे, उन सभी जो है, आप सभी जो है उनको विजिट करें और अपने एग्जाम के लिए आप इंप्लीमेंट करें। इसी के साथ मैं संपत लिल्लड़ आप सभी से अलविदा लेता हूं। मिलते हैं एक और नई क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत।